शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान है। रोज़े के दौरान का वक्त। Ramzan का हर वक्त कीमती है। पूरे महीने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इनाम व इकराम रोज़दारों पर बारिश की तरह बरसता है। इस महीने में कोई भी वक्त खाली नहीं गुजारना चाहिए क्योंकि इस महीने में नेकियों का सवाब सत्तर गुना बढ़ा दिया जाता है। रोज़े में क्या इबादत करें और वक्त कैसे गुजारें? एक कुरान मजीद की तिलावत की कसरत करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के हमराह कुरान मजीद की तिलावत फरमाते थे। दो नवाफिलों व अज़कार में खूब इजाफा करें। तीन किसी मुसलमानों की ज़रूरियात की फ़िक्र करें और परेशानों की मदद करें। चार खुद भी किसी को तकलीफ़ न पहुँचाएं और अगर कोई तकलीफ़ पहुँचाए तो सब्र करें। पाँच फजूल बातों में वक्त ज़ाया नहीं करनी चाहिए, मसलन किसी की गिबत, चुगली, झूठ, ना महरम लड़की लड़के से बात करना, टीवी देखना और बिलावजह दिन रात मोबाइल में लगे रहना वगैरह। छः तौबा इस्तिग़फ़ार की खूब कसरत करनी चाहिए। सात पहला और तीसरा कलमा की कसरत से ज़बान पर विर्द हो। आठ रातों में तरावी का अहतमाम हो और कुरान का तरावी में सुनना बेहतर है। अगर मुमकिन नहीं तो सूरह तरावी पढ़े, लेकिन तरावी ज़रूर पढ़े क्योंकि बाज़ रिवायतों में तरावी में हर सजदे पर एक हज़ार नेकियां मिलती हैं। नौ Ramzan में तीन अशरा दस दस दिनों का है और हर अशरे की अलग अलग दुआ है। पहला अशरा रहमत का, अल्लाह तआला से रहमत की दुआ हो। दूसरा अशरा मगफिरत का, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से खूब मगफिरत की दुआ करनी चाहिए। और आखिरी अशरा जहन्नुम से आज़ादी का है, यानी अल्लाह तआला से जहन्नुम से बचने की दुआ करें। पहले अशरे की दुआ, रब्बिग़फिर वरहम व अंता खैरुर राहिमीन। तर्जुमा, हमारे रब हमें माफ़ करें और हम पर रहम करें क्योंकि बेशक आप रहम करने वालों में सबसे अच्छे हैं। दूसरे अशरे की दुआ, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व आतूबु इलैहि। तर्जुमा, मैं अपने सभी गुनाहों के लिए अपने रब अल्लाह पाक से माफ़ी मांगता हूँ और उसकी ओर मुड़ता हूँ। तीसरे अशरे की दुआ, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार। तर्जुमा, ए अल्लाह पाक मुझे जहन्नुम की आग से बचा। दस Ramzan के महीने में कुछ अहम ताक रातें हैं जो कि शब कद्र है। शब कद्र की बड़ी फजीलत कुरान और हदीसों में आई है। ये हज़ार महीनों से अफजल है। इन ताक रातों में जाग कर अल्लाह तआला की इबादत करनी चाहिए और अगर शब कद्र हासिल हो गई तो एक रात जागने पर कम से कम तिरासी साल इबादत का सवाब है। ग्यारह इस महीने में खास नवाफिल नमाज़ों यानी इशराक, चाश्त, अव्वाबीन और तहज्जुद का अहतमाम करना चाहिए। बारह मुमकिन हो तो आखिरी अशरे का एतकाफ़ ज़रूर करें। एतकाफ़ की फजीलत एक तो शब कद्र हासिल हो जाता है और दूसरी मकबूल हज व उम्रे का सवाब मिलता है वगैरह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक दे, आमीन।